नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel Viral Videos पे। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे मार्केट के डेरिवेटिव सेगमेंट्स के बारे में, यानी FUTURES एंड OPTIONS के बारे में, और हम जानेंगे इनके बेसिक्स के बारे में और इनके फ़ायदे क्या हैं हमारे को cash segment के मुकाबले। उसके अलावा हम लोग थोड़ी बहुत ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज़ के बारे में भी जानेंगे और थोड़ा बहुत ये जानेंगे कि इनका यूज़ क्यों हुआ मार्केट में, ये बने क्यों। और आने वाले वीडियोस में हम लोग डेडिकेटेडली FUTURES के बारे में और OPTIONS के बारे में एक एक करके सीखेंगे। तो काफ़ी वास्ट सब्जेक्ट है ये और एक वीडियो के माध्यम से समझाना काफ़ी मुश्किल है, इसलिए मैं एक वीडियो की सीरीज़ लेके आया हूँ जिसमें आपको एक एक करके वीडियोस में अपलोड करके दूंगा और आपको काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा। तो आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। इस चैनल पर हम लोग STOCK MARKET से लर्निंग रिलेटेड वीडियोस रेगुलरली लेके आते रहते हैं। उसके अलावा हम लोग काफ़ी सारे स्टॉक्स, nifty, Bank nifty सबका एनालिसिस भी डेली और वीकली बेसिस पे करते रहते हैं। तो वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो पहले आपको समझना ज़रूरी है कि मार्केट में cash segment और डेरिवेटिव सेगमेंट में फ़र्क क्या क्या है। तो मार्केट में दो सेगमेंट है, एक कैश और एक derivatives. Cash segment वो है जो आप कोई भी आप अकाउंट अपने डीमैट अकाउंट में माल को खरीदते हैं या बेचते हैं, यानी आपने कोई शेयर को खरीदा अपने डीमैट अकाउंट में डिलीवरी बेस्ड, तो वो cash segment का पार्ट है। या फिर आप जो एम आई एस करते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, वो भी cash segment के अंदर आता है। तो इसकी लिमिटेशंस क्या क्या है? इसकी लिमिटेशन ये है कि आपको अगर कोई cash segment के अंदर अकाउंट अपने किसी शेयर को खरीदना है तो आपको अपने अकाउंट में उतने पैसे होने चाहिए। यानी आपको अगर 5 लाख रुपए के रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर को खरीदना है फॉर एग्जांपल, तो आपके पास 5 लाख रुपए अकाउंट में रेडी होने चाहिए। उसके बजाय डिलीवरी बेस्ड बाइंग के अलावा अगर आप FUTURES के ज़रिए या OPTIONS के ज़रिए काम करते हैं तो आपको 5 लाख रुपए का अगर आपको माल खरीदना है रिलायंस का, तो आपको ये काम कम पैसों में हो जाता है। वो आपको मैं समझाऊंगा कैसे अभी वीडियो में आगे, लेकिन आपको ये बेनिफिट मिल जाता है FUTURES एंड OPTIONS के ज़रिए। उसके अलावा आपको उस सेगमेंट में मार्जिन मिल जाता है। उसके अलावा एक सबसे बड़ा बेनिफिट जो होता है FUTURES एंड OPTIONS का वो ये है कि आपको अगर nifty में ट्रेड करना है, आपको किसी स्टॉक के बजाय nifty में ट्रेड करना है, तो आपको जैसा कि मालूम होगा nifty को आप cash segment में बेच नहीं सकते, nifty को आप नहीं सेल कर सकते ऐसे, लेकिन आप nifty को FUTURES एंड OPTIONS के जरिए सेल या बाय कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल अगर nifty आज 10,000 पे है और आपको लगता है कि nifty आने वाले टाइम में 12,000 पे चली जाएगी, या आपको लगता है nifty 10,000 पे चली जाएगी, तो आप nifty को बाय सेल करना चाहते हो तो आप FUTURES एंड OPTIONS के जरिए उसके अंदर पोजीशन को बना सकते हो। तो ये एक और बेनिफिट है। अगला बेनिफिट ये है कि FUTURES एंड OPTIONS के अंदर आप अगर कोई शॉर्ट पोजीशन को बनाते हो तो आप उसको एक दिन से ज़्यादा कैरी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपने जैसे अगर M I S order place किया, यानी इंट्राडे ट्रेड किया, कोई भी शॉर्ट पोजीशन को किया, तो आपने मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के 10 शेयर शॉर्ट किए, तो cash segment में आपको आज के आज अपनी पोजीशन को काटना पड़ता है। अगर आपने किसी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के शेयर को खरीदा अपने अकाउंट के अंदर तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको कैरी कर सकते हो जब मर्जी, आपकी मर्जी, आपकी शेयर हो गए वो। लेकिन आपको अगर उसको बेचना है तो आप बेच नहीं सकते उसको, लेकिन FUTURES एंड OPTIONS के जरिए आप उसको कर सकते हो। तो मतलब आपने आज अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को आपको लगता है कि 1561 पे अपने ऑल टाइम हाइस के आसपास है, तो आपको लगता है कि एक महीने बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज़ यहाँ से नीचे आ जाएगा, तो आप रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को शॉर्ट सेल करना चाहते हो, तो आप FUTURES एंड OPTION के जरिए ये कर सकते हो। तो हम लोग इस वीडियो में पहले सीखेंगे FUTURES के बारे में और फिर जानेंगे OPTIONS के बारे में आने वाले पार्ट्स में, और फिर ऑप्शन चेन, FUTURES की स्ट्रेटजी, OPTIONS की स्ट्रेटजी, सब चीज़ों के बारे में एक एक करके वीडियोस के माध्यम से सीखेंगे।
तो दोस्तों एक डिस्क्लेमर है इस वीडियो का कि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ आपके लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाया गया है, इसमें कोई भी आपको रिकमेंडेशन नहीं दी जाएगी और आपको कोई भी प्रॉफिट एंड लॉस होता है तो आप और सिर्फ आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो, मेरा चैनल रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। तो मैं आपको समझा रहा था FUTURES के बारे में। तो जैसे कि FUTURES के बारे में आपको समझना है तो FUTURES को आपको इस तरह समझ सकते हो कि FUTURES कुछ भी नहीं है। FUTURES में आपने ना कुछ खरीदा ना आपने कुछ बेचा, FUTURE सिर्फ और सिर्फ एक शर्त है। मान लीजिए आप रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के अंदर कामकाज करना चाहते हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज का आपके सामने चार्ट खुला हुआ है, आपको लगता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ नीचे जाएगी। मार्केट में हर तरह के लोग होते हैं, किसी को लगता होगा रिलायंस इंडस्ट्रीज़ यहाँ से ऊपर जाएगी, तो आपको अगर लगता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ यहाँ से नीचे जाएगी तो आप रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का FUTURE को चाहो तो शॉर्ट कर सकते हो, बेच सकते हो, सेल कर सकते हो। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी जब भी आप कोई चीज़ सेल या बाय कर रहे हो तो सामने कोई और बंदा उसको आपकी अपोजिट पोजीशन के अंदर खेल रहा है। जैसे आपने अगर सेल किया तो कोई उसको बाय भी कर रहा होगा। तो जनरली आपको प्रॉफिट अगर करना है तो आपकी पोजीशन सही होनी चाहिए। लेकिन बड़े प्लेयर्स जो होते हैं जो मार्केट को कंट्रोल करते हैं वो जनरली हमारे अपोजिट पोजीशंस बनाते हैं और वही मार्केट को ड्राइव करते हैं। तो मार्केट में एनालिसिस के साथ साथ साइकोलॉजी भी बहुत काम करती है कि ज़्यादातर लोग क्या सोच रहे होंगे इस टाइम पे, और जो लोग सोचेंगे बड़े प्लेयर्स उसकी अपोजिट पोजीशन को जनरली बनाते हैं और हमारा लॉस कर देते हैं। तो फिर भी फॉर एग्जांपल अगर आपको लगता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज आज पंद्रह सौ इकसठ से नीचे आएगी, अगले आपको लगता है कि अभी मई का महीना चल रहा है, जून में नीचे आएगी, तो आप इसके जून के FUTURE को शॉर्ट कर सकते हो। जून के आखिरी थर्सडे तक आपके पास चांस है, अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर यहाँ से नीचे आ जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, अगर यहाँ से ऊपर चला जाता है तो आपको लॉस होगा। लॉस आपको कितना होगा और प्रॉफिट आपको कितना होगा। तो जैसे आप कैश के अंदर कामकाज करते हो तो आपकी मर्जी है, आप चाहो तो रिलायंस के दस शेयर खरीदो, चाहे तो आप रिलायंस के सौ शेयर खरीदो, चाहे तो आप रिलायंस के सिर्फ एक शेयर खरीदो। लेकिन FUTURES के अंदर आप ऐसा नहीं कर सकते, FUTURE एंड OPTIONS के अंदर दोनों के अंदर इसमें आपको कामकाज करना पड़ता है लॉट साइज़ के हिसाब से। अब लॉट साइज़ हर स्टॉक का अलग अलग होता है, nifty का लॉट साइज़ अलग है, रिलायंस का अलग है, आईटीसी का अलग है, आईसीआईसीआई बैंक का अलग है। ये लॉट साइज़ जनरली इस तरह बनाया जाता है कि आपको मिनिमम से मिनिमम चार से लेके आठ लाख के बीच में कोई अमाउंट ट्रेड करनी ही पड़ती है। यानी अगर FUTURES में काम कर रहे हो तो आपकी अमाउंट जो है वो बड़ी है, रिस्क आपके बड़े हो जाते हैं। कैश की तरह नहीं है कि आपने दस हज़ार के शेयर खरीद लिया, अगर आपको दस परसेंट का लॉस भी हो तो आपको हज़ार रुपये का लॉस हो जाएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का जैसे हम बात करें तो लॉट साइज़ रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का है पाँच सौ का। तो अगर इसका रेट आज चल रहा है मान लीजिए सोलह सौ, तो पाँच सौ इंटू सोलह सौ लगभग लगभग आठ लाख रुपए आपने ट्रेड कर दिए। अगर सिर्फ और सिर्फ रिलायंस का शेयर पाँच परसेंट ऊपर या नीचे चला जाता है तो आपको उसके हिसाब से आठ हज़ार का लॉस या प्रॉफिट हो सकता है। तो मैं आपको अपने ब्रोकर की एक बार एप्लीकेशन पे ले जाके समझाना चाहूँगा। जैसे आप देखोगे nifty दिखाई दे रहा है, तो nifty का मई FUTURE है, रिलायंस दिखाई दे रहा है, रिलायंस का मई का FUTURE है, ये जून का FUTURE है, ये जुलाई का FUTURE है। FUTURES के अंदर आप अगले जो महीना चल रहा है उस महीना, उसके अगले महीने या उसके अगले महीने, मतलब आज का महीना, अगला महीना, उसके अगला महीना, तीन महीने तक पोजीशन बना सकते हो। तो आपको लगता है कि रिलायंस का स्टॉक अभी नहीं लेकिन हो सकता है अगले महीने तक नीचे आ जाए, तो आप रिलायंस के जून के FUTURE को सेल कर सकते हो। अगर आपने रिलायंस के जून के FUTURE को आज के प्राइस पे सेल किया, यानी पंद्रह सौ इक्यावन पॉइंट पचानवे इसका प्राइस चल रहा है जून FUTURE का, तो अगर जून के आखिरी थर्सडे तक रिलायंस का स्टॉक नीचे आ गया होगा तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा, वरना आपको लॉस हो जाएगा।
लेकिन आपको ये जानना जानना ज़रूरी है कि इस पोजीशन को ज़रूरी नहीं है आपको अगले मतलब लास्ट थर्सडे तक कैरी करना है। आप इसको चाहो तो कल के कल काट सकते हो, अगर आपको कल प्रॉफिट या लॉस हो जाता है। आप चाहो तो दस दिन बाद सेल कर सकते हो, क्योंकि मार्केट में हर वक्त हर तरह के लोग बैठे होते हैं। आप सेल कर रहे हो, कोई और उसको बाय कर रहा होगा, दस दिन बाद हो सकता है आपका लग जाए कि आपको प्रॉफिट आ गया, आप उसको सेल करना चाहो तो आप कर सकते हो, कोई आपको लिमिटेशन नहीं है। लेकिन जैसा कि आपको मैं बता रहा था लॉट साइज़ के बारे में, तो देखो कि आप यहाँ पे क्वांटिटी बाय डिफॉल्ट 500 है, आप इसको 510 या 490 नहीं कर सकते। आप इसको बढ़ाओगे तो 500 के 500 के मल्टीपल्स में काम होगा, यानी आप सीधा हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, यानी आपको अगर रिलायंस के अंदर काम काज करना है तो आपको मिनिमम मिनिमम उसके 500 शेयर्स बाय या सेल करने पड़ेंगे। तो जैसा कि आपको मैं समझा रहा था cash segment के मुकाबले इस सेगमेंट में आपको उतने पैसे अकाउंट में होने ज़रूरी नहीं है। यानी अगर आपको 500 शेयर रिलायंस के खरीदने या बेचने होते हैं cash segment में, तो आपके पास 500 इंटू जो उसका करंट मार्केट प्राइस है उतने पैसे अकाउंट में होने चाहिए थे। लेकिन इस सेगमेंट में आपको मार्जिन मिल जाता है, यानी आप इस अमाउंट को सेल या बाय करने के लिए आपको सिर्फ एक से डेढ़ लाख रुपए जो मार्जिन रिक्वायर्ड होता है उतना आपको अकाउंट में रखना पड़ेगा और आप ऐसा कर सकते हो। उसी तरह nifty का मैं आपके सामने एग्जांपल खोलूँ तो nifty का जो लॉट साइज़ है वो होता है सेवेंटी फाइव का। तो आप देखोगे कि nifty का अगर आपको मई FUTURE बाय करना है, आपको लगता है कि nifty आज नाइन टू फाइव ज़ीरो पे है, नाइन टू फाइव वन पे, आपको लगता है कि nifty दस हज़ार की तरफ जा सकता है, तो आप इसका मई FUTURE बाय कर सकते हो। तो इसके पास आपको लास्ट थर्सडे ऑफ मई तक का टाइम मिल जाएगा। अगर nifty उस टाइम तक या उससे पहले कभी भी ऊपर जाता है तो आप अपनी पोजीशन को काट सकते हो। तो nifty में जैसे आपको बताया लॉट साइज सेवेंटी फाइव का है, तो सेवेंटी फाइव के मल्टीपल्स में जितना मर्जी आप nifty को खरीद सकते हो। उसी तरह nifty को आप बेच भी सकते हो। तो आपको जैसे अगर nifty का मई की जगह आपको nifty का मान लीजिए अगले महीने का यानी जून का FUTURE सेल या बाय करना है, तो आपको सिंपल है, आपको अपने जो भी आपकी एप्लीकेशन है ब्रोकर की, उस हिसाब से आप nifty में इस तरह कर सकते हो कि nifty का जून का FUTURE आप बाय या सेल कर सकते हो। तो आपको एक चीज़ और यहाँ पे दिखाई दे रही होगी कि जो फ्यूचर्स का प्राइस है वो और स्टॉक का जो प्राइस होता है वो थोड़ा सा अलग है। जैसे nifty का आज का एग्जांपल है तो nifty है नाइन टू फाइव वन पे, लेकिन nifty का मई का FUTURE है नाइन टू थ्री फाइव पे। उसी तरह रिलायंस का देखोगे तो रिलायंस का जो करंट प्राइस है one one five six one है, लेकिन रिलायंस का मई का FUTURE प्राइस चल रहा है वन फाइव फाइव सिक्स। ये डिफरेंस है थोड़ा। अभी आपको ये जो फ्यूचर्स हैं सस्ते मिल रहे हैं, मगर नॉर्मली नॉर्मली जब मार्केट अच्छी चल रही होती है तो ये फ्यूचर्स का जो प्राइस होता है ज़्यादा होता है अपने आप कह लीजिए कि स्टॉक के कैश के प्राइस से। तो ये जो प्राइस का डिफरेंस होता है कैश के प्राइस और FUTURE के प्राइस, इसको कहते हैं कॉस्ट ऑफ कैरिंग। ये आपको कहीं ना कहीं मार्केट का सेंटीमेंट बता देता है। अगर FUTURE का प्राइस ज़्यादा चल रहा है, यानी लोगों को लग रहा है कि फ्यूचर्स में जो है आने वाले समय में उस चीज़ का प्राइस बढ़ सकता है, तो ज़्यादातर लोग फ्यूचर्स को बाय करना चाहेंगे। उस कारण से जो FUTURE का प्राइस होता है वो प्रीमियम पे ट्रीट हो रहा होता है, बढ़ जाता है। उसी तरह अगर ज़्यादातर लोगों को लग रहा होगा कि रिलायंस का प्राइस आज घटेगा FUTURE में, आज से एक महीने बाद, दो महीने बाद, तो ज़्यादातर लोग रिलायंस के FUTURE को सेल करने में इंटरेस्टेड होंगे। तो इसी कारण से रिलायंस का जो FUTURE का प्राइस है आपको कैश के प्राइस से कम दिखाई दे रहा है। इससे आपको ये नहीं पता पड़ता बिल्कुल भी कि रिलायंस के FUTURE का जो रेट है आने वाले समय में घटने वाला है, यानी रिलायंस का शेयर आने वाले टाइम में नीचे जाने वाला है, ये आपको बिल्कुल नहीं पता पड़ता। लेकिन आपको ये पता पड़ता है कि ज़्यादातर लोग जो रिलायंस के FUTURE में ट्रेड कर रहे हैं उनको लग रहा है कि रिलायंस नीचे जाएगा, वो उसके FUTURE को सेल कर रहे हैं।
तो होप करता हूँ आपको लोट साइज़ के बारे में समझ में आ गया होगा और आपको FUTURES का ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अभी हम थोड़ा सा चार्ट पे टेक्निकल समझते हैं कि FUTURES की ज़रूरत कैसे पड़ी और बड़े प्लेयर्स इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो बड़े प्लेयर्स जनरली इसको ट्रेडिंग के लिए तो यूज़ करते ही हैं। जैसे आपको मैंने समझाया कि आपको अगर लगता है कि रिलायंस ऊपर जाएगा तो बाय कर सकते हो, नीचे जाएगा तो सेल कर सकते हो। लेकिन FUTURES का एक अच्छा यूज़ होता है HEDGING के लिए। तो अगर आप मान लीजिए बड़ी क्वांटिटीज़ में इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप एक अच्छे इन्वेस्टर हैं मार्केट में, तो आप अपनी पोजीशन को FUTURES के ज़रिए हेज कर सकते हो, फिर आपको लॉस होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। फॉर एग्जांपल आज, क्योंकि आपको लगता है कि रिलायंस का शेयर आज और ऊपर जाएगा और आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, तो आप मान लीजिए रिलायंस के अंदर आठ लाख रुपए की अमाउंट इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो। तो आपको अगर लगता है आप रिलायंस के अंदर आठ लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो और आपको लगता है कि रिलायंस का प्राइस ऊपर जाना चाहेगा, लेकिन कोई श्योरिटी नहीं, अगर कल रिलायंस का प्राइस नीचे गिर जाएगा तो आपको लॉस हो सकता है। तो आप अपनी पोजीशन को हेज करने के लिए आप ऐसा कर सकते हो कि आप आठ लाख रुपए की अमाउंट का माल खरीद के आप एक लॉट FUTURE का यहाँ पे सेल कर दो रिलायंस का। तो अगर रिलायंस का प्राइस नीचे जाएगा तो आपके शेयर्स तो आपके पास हैं ही जो आपने आठ लाख के खरीदे हैं, और जितना भी वो नीचे जाएगा आपको FUTURES के अंदर शॉर्ट सेलिंग के पोजीशन में उतना प्रॉफिट हो जाएगा, यानी आपको फ़ायदा हो गया रिलायंस के नीचे जाने से, जबकि आपके शेयर आपके पास पड़े रहे। तो बड़े प्लेयर्स जब भी लॉन्ग पोजीशन बनाते हैं, कैश में माल को खरीदते हैं, तो वो FUTURES के अंदर उस स्टॉक को जनरली हेज करने के लिए शॉर्ट कर देते हैं। तो इस तरह उनका जो प्रॉफिट है वो काफ़ी सिक्योर हो जाता है। उसी का उल्टा वो करते हैं जब वो किसी शॉर्ट को कैश, किसी स्टॉक को कैश में बेचते हैं, तो वो उसके स्टॉक के FUTURE को अगर उनको लगता है कि हो सकता है ऊपर जा सकता है प्राइस थोड़ा, तो बाय कर लेते हैं। तो जो ऊपर मूवमेंट आती है उसके अंदर वो प्रॉफिट कमा लेते हैं FUTURES के ज़रिए। तो इस तरह बड़े प्लेयर्स मार्केट को FUTURES के ज़रिए अपनी पोजीशन को हेज करके चलते हैं। तो अगर आप किसी बड़े इन्वेस्टमेंट मतलब करना चाहते हो किसी, किसी भी कंपनी में, किसी भी चीज़ में, तो आप अगर नेकेड उसको खरीद लोगे, एक बार में खरीद लोगे, तो आपको लॉस हो सकता है। इसीलिए आपको अपनी पोजीशन को हेज करना चाहिए। आप OPTIONS के ज़रिए भी HEDGING कर सकते हो और FUTURES के ज़रिए भी कर सकते हो। इस वीडियो में हम FUTURES के बारे में जान रहे हैं, इसलिए मैं आपको FUTURES के कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। तो होप करता हूँ आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा और FUTURES के बारे में आपके जो डाउट्स हैं क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई और डाउट है FUTURES के बारे में, कुछ भी आप और जानना चाहते हो, तो आप कमेंट करके मेरे को बताइए, मैं आपको अगले वीडियो में, अगले पार्ट में वो डाउट भी क्लियर करूँगा, उस पॉइंट के बारे में भी समझाऊंगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.